नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। आइए शुरुआत करते हैं आज की खास खबर से।
जतीपुरा में हुआ श्री राम भक्त कार सेवकों का सम्मान। श्री कृष्ण जन्मभूमि संघर्ष न्यास द्वारा जतीपुरा में सभी श्री राम के भक्त कार सेवकों का सम्मान किया गया। इस अवसर पर श्री कृष्ण जन्मभूमि का केस लड़ रहे दिनेश शर्मा फलहारी ने कहा कि भगवान श्री राम अयोध्या में विराजमान होने वाले हैं। भगवान श्री राम के मंदिर के लिए जिन जिन कार सेवकों ने संघर्ष किया, पुलिस की लाठियाँ खाई, उन सभी कार सेवकों का हम घर घर जाकर सम्मान कर रहे हैं। इसी श्रृंखला में श्री राम भक्त सम्मान यात्रा जतीपुरा पहुँची है और आज सभी कार सेवकों को इकट्ठा किया गया है। सभी जतीपुरा के ब्रजवासियों के सामने गिरिराज जी के सानिध्य में सभी कार सेवकों को शॉल पहनाकर प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर राष्ट्रीय प्रवक्ता राजेश पाठक ने कहा कि असली लड़ाई तो कार सेवकों ने ही लड़ी है, इनका सम्मान होना बहुत जरूरी है। देश में क्रांतिकारियों की कोई कमी नहीं है। इस मौके पर प्रोफेसर चंद्रशेखर शर्मा ने कहा कि उस समय मुलायम सिंह की सरकार थी और कार सेवकों पर पुलिस द्वारा लाठियाँ बरसाई गई थीं। किसी भी कार सेवकों द्वारा अपनी जान की चिंता नहीं करते हुए भगवान श्री राम का मंदिर आजाद कराया था। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बलराम जी ने कहा कि श्री राम भक्त और श्री कृष्ण भक्त हमेशा सनातन धर्म के लिए कार्य करते रहे हैं और करते रहेंगे। सनातन धर्म सभी धर्म से पुराना धर्म है। प्रदेश सचिव डॉक्टर जमुना ने कहा कि भगवान श्री राम का मंदिर अयोध्या में लगभग तैयार है। अब मथुरा में श्री कृष्ण मंदिर के लिए तैयारी कर रहे हैं। न्यायालय में केस चल रहा है। हम सभी कृष्ण भक्तों की प्रार्थना है कि जल्द से जल्द न्यायालय द्वारा फैसला हो और भगवान श्री कृष्ण का भव्य मंदिर मथुरा में बने। पहली बार कार सेवकों का सम्मान किया गया है। इस अवसर पर कार सेवकों ने कहा कि उन्नीस सौ बानवे के बाद आज हमको याद किया गया है। आज हमें बहुत खुशी हो रही है। कार सेवकों की आँखों में खुशी के आँसू भी देखे गए। कार सेवक किरोड़ी चौधरी, नारायण कौशिक, छोटेलाल कुम्हेरिया जी, भानु पराशर, गुड़िया भैया, सियाराम शर्मा, ओम प्रकाश शर्मा को सम्मानित किया गया। राम पुरोहित ने अतिथियों का दुपट्टा पहनाकर स्वागत किया। इस अवसर पर लक्ष्मण ठाकुर, प्रदेश सचिव नरेश ठाकुर, प्रदेश मीडिया प्रभारी ऋचा शर्मा, आशीष शर्मा, अमन कौशिक, नीतू ठाकुर, अभि सिंह आदि मौजूद रहे।
आज हम जतीपुरा गोवर्धन में आए हुए हैं और यहाँ जितने भी कार सेवक हैं, जो भगवान श्री राम के मंदिर को आज़ाद कराने में जितनों ने अहम भूमिका निभाई थी, जिन्होंने पुलिस की लाठियाँ खाई थी, आज उन सभी का हम सम्मान करने आए हैं। और यहाँ पर जतीपुरा में ब्रजवासियों के साथ में गिरिराज जी की तलहटी में हमने सभी कार सेवकों का सम्मान किया है और हमने मथुरा जनपद में जहाँ जहाँ कार सेवक हैं, वहाँ हम उनके घर घर जा रहे हैं और उन सभी उनके गाँवों में जा रहे हैं और इनका स्वागत सम्मान कर रहे हैं, क्योंकि भगवान श्री राम के मंदिर आज़ाद कराने में सबसे अहम भूमिका कार सेवकों की थी। इन्होंने पुलिस की लाठियां खाई थी, देश को आज़ाद कराने में क्रांतिकारियों की भूमिका थी और भगवान श्री राम के मंदिर को आज़ाद कराने में देश के कोने कोने से सनातनी हिंदू आए थे और उन्होंने भगवान श्री राम के मंदिर को आज़ाद कराया था। ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो हमारे राम का है वो हमारा है, जो हमारे कृष्ण का है वो हमारा है। जो हिंदू हित की बात करेगा वही देश पर राज करेगा। तो उन्नीस सौ बानवे में इन्होंने जो संघर्ष किया था, जो तीन दिन सभी क्रांतिकारियों ने, सभी सनातन हिंदुओं ने भगवान श्री राम के मंदिर को आज़ाद कराने में जो अहम भूमिका निभाई थी, उन सभी कार सेवकों का सम्मान करने पर ये आज इतने खुश हैं कि आज इनकी आंखों में आंसू आ गए थे। इन्होंने कहा था कि आज हमको याद किया गया है उन्नीस सौ बानवे के बाद में, अब तक हमको किसी ने याद नहीं किया। तो हमारी भगवान श्री कृष्ण से, भगवान श्री राम से यही प्रार्थना है कि ऐसे क्रांतिकारियों का, ऐसे सनातनी हिंदुओं का सम्मान हमेशा होना चाहिए। मेरी तो सरकार से भी मांग यही है कि जो आप एमएलसी बनाते हैं, जो आप बड़े बड़े पदों पर जिनको बैठाते हैं, उन पदों पर भी ऐसे राम भक्तों को बैठाना चाहिए, क्योंकि ये लोग निस्वार्थ भावना से सेवा करने गए थे, इनको कोई लोभ नहीं था।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए RPS समाचार।
हमारे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर।